आज हम बनाने वाले हैं बहुत ज़्यादा सिंपल रेसिपी, वो भी बिना किसी मसाले की, कोई भी मसाला हम इसमें ऐड नहीं करने वाले हैं। तो चलिए देख लेते हैं कि हमने ये बहुत ज़्यादा टेस्टी हेल्दी वाली रेसिपी कैसे बनाई है। तो यहाँ पर हमने लेना है एक कटोरी के जितना अरहर की दाल या फिर तुअर दाल भी इसको बोलते हैं। और दाल को क्या करना है ना, पानी डालकर तीन से चार बार इसे काफ़ी बढ़िया से रगड़ कर साफ़ कर लीजिएगा, क्योंकि जो मार्केट वाली दाल होती है आप देख सकते हैं ये साफ़ करने पे वाइट वाइट आपको दिख रहा है ना पानी में, तो प्रिजर्वेटिव इस्तेमाल किया जाता है जिससे कि काफ़ी क्वांटिटी में होती है दाल तो ख़राब ना हो, तो इसीलिए दाल को ना काफ़ी बढ़िया से साफ़ करना ज़रूरी है। तो दाल को साफ़ करने के बाद आपको इसे डालना है कुकर में, क्योंकि ये दाल तो कुकर में ही बनाएंगे। और फिर इसमें डाल देते हैं पानी। तो जिस कटोरी से हमने दाल ली थी उसी से हमने तीन कटोरी के जितना पानी डाल दिया है। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे, आधी चम्मच हल्दी डालकर, और दाल को हम मीडियम फ्लेम पर तीन से चार सीटी लगा लेंगे। तो दाल जो है वो काफ़ी अच्छे से कुक हो चुकी है और देख सकते हैं इसका जो टेक्सचर है, तो अरहर वाली दाल ना तो ये बहुत ज़्यादा पतली है ना तो बहुत ज़्यादा गाढ़ी है। अगर आपको थोड़ी और पतली पसंद हो तो पानी आप इसमें चार कटोरी ऐड कीजिएगा, गाढ़ी पसंद हो तो कम डालिएगा। तो अब इसका तड़का तैयार करते हैं जो कि बहुत ही सिंपल बहुत ही टेस्टी है। तो उसके लिए दो चम्मच सरसों का तेल लेंगे, कटा हुआ लहसुन ऐड करेंगे, एक चम्मच जीरा डालेंगे और इसे धीमे धीमे आंच पर अच्छे से भून लेंगे। तो ये वाली जो रेसिपी है ना, ये मेरी मम्मी की है, क्योंकि वो हमेशा ऐसे ही बनाती हैं ये वाली दाल और सच में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। वो कोई भी मसाले इसमें इस्तेमाल नहीं करती हैं। तो जब लहसुन और जीरा थोड़ा भून जाएगा तब इसमें सूखी लाल मिर्ची, थोड़ी सी हींग ऐड कर देंगे और इसे भी हल्का सा पका लेते हैं तेल में। और लहसुन का जो कलर है आप देख सकते हैं बिल्कुल भी जला नहीं है, क्योंकि धीमी आंच पर ही इसे भूनना है। और अब इसमें कटे हुए टमाटर ऐड करेंगे, जो कि हमने तीन मीडियम साइज़ के टमाटर को कट करके लिया है। इसे मिक्स करके और ढक देंगे ताकि ये जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। तो ये देखिए टमाटर जो है वो काफ़ी बढ़िया से सॉफ्ट हो चुका है और धीमी आंच पर करते हैं ना तो कोई भी चीज़ें आपकी जलेंगी भी नहीं और बहुत ही अच्छे से कुक हो जाएंगी। तो टमाटर को हल्का सा मैश कर लेंगे, पूरी तरीके से नहीं, हल्का हल्का सा मैश कर लेंगे, थोड़े इसके चंक्स रहेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। फिर इसमें ऐड कर देते हैं दाल। अगर बॉईल करते टाइम आपकी दाल थोड़ी गाढ़ी हो गई हो तो आप इस टाइम पे एकदम खौलता हुआ गर्म पानी इसमें ऐड कर सकते हैं। बट यहाँ पर मैंने कोई पानी नहीं डाला है क्योंकि दाल जो है वो एकदम परफेक्ट है। और ये जो अरहर वाली दाल होती है ना, ये मुझे बहुत ज़्यादा थिक वाली या गाढ़ी जो है वो बिल्कुल नहीं पसंद, तो इसीलिए मैंने इसे थोड़ा सा पतला रखा हुआ है। और हमने इसमें पानी नहीं डाला है ना, तो इसको बहुत ज़्यादा पकाने की तो बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तड़का लगाकर दाल को मिक्स करके गैस को बंद कर देंगे और खूब सारी फ्रेश हरी धनिया की पत्ती डालेंगे, जो कि लुक भी काफ़ी अच्छा देती है और टेस्ट भी बढ़िया आता है। तो बस हमारी बहुत ज़्यादा सिंपल सुपर टेस्टी जो दाल है ना, वो बनकर तैयार हो चुकी है और ये हमारी मम्मी की बहुत ही पसंदीदा दाल है। तो चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। और ये वाली दाल ना आप dal chawal के साथ खाएंगे, आपको बहुत अच्छा मतलब चावल के साथ खाएंगे, दाल तो है ही ये। और इसमें कोई भी मसाला हमने नहीं डाला है, यकीन मानिए ये दाल इस तरीके से आप एक बार बना कर देखिए, आपको बहुत पसंद आएगी।
तो अगर आपको ये रेसिपी बहुत ही सिंपल सी है, तो अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा, ट्राई कीजिएगा एक बार इस तरीके से। और हाँ, मुझे बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि आपने ये खाना बनाना कहाँ से सीखा, तो ये मेरी मम्मी का ही है जो कि मुझे विरासत में मिला हुआ है। वो खाना वाकई बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनाती हैं। ये पर्सनल मैं नहीं कह रही हूँ, ये सारे जितने भी रिश्तेदार हैं सारे लोग बोलते हैं कि मेरी मम्मी खाना बहुत अच्छा बनाती हैं। तो उन्हीं की वजह से ये बहुत ही अच्छा सा जो गुण है ना वो मुझे मिला हुआ है। तो चलिए आप इसको ट्राई कीजिएगा और अपनी फैमिली फ्रेंड्स में भी शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। हम मिलते हैं।